पिछले एपिसोड में जहां विस को वार्निंग मिलती है वहीं दूसरी ओर क्लोवर किंडम में चार ओर काले बादल छा जाते हैं वहीं क्लोवर किंडम में अटेक होता है चार ओर जॉंबी ही जॉंबी होते हैं सभी मैजिक नाइट्स वहां पहुंच जाते हैं और पैटल उन पीष्ट और अपने तक रखने का सोचता है पर कोकू और वेजीटा को कहता है तुम दौनों बिग बैटल के लिए रेडी रहो वेजीटा कहता है हाँ, फ्रीजा इस वार नहीं बचेगा विज वेजीटा से कहता है यहाँ सकालिट और मैजिक नैट्स लगता बैटल कर रहे होते हैं पर यह जौंबाई रिजेनरेट होते जा रहे होते हैं तब ही उनमें से एक लीडर आता है जो की डीमन होता है इस कालिट यहाँ देख हैरान होती और कहती है इस इस आ डीमन वार आई होब गाईज आई होते हैं